दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से वेरियस डिसिप्लिन के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों के लिए वैकेंसी है। अगर हम बात करें आपकी एलिजिबल ब्रांचों की तो यहाँ पर सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड लखनऊ डिवीजन की तरफ से 7 फरवरी को जारी किया गया है। यहाँ पर आप एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके नेम ऑफ पोस्ट के बारे में। तो पोस्ट आपकी असिस्टेंट इंजीनियर की रहेगी। बात करें आपकी एलिजिबल ब्रांचों के बारे में तो यहाँ पर computer, IT, mechanical, electrical, electronic, production, aeronautical, metallurgy, civil और आर्किटेक्चर इंजीनियर्स को एलिजिबल किया गया है। यहाँ पर रिजर्व वैकेंसी रहने वाली है PWBD, HH और HOH candidate के लिए। अब बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे 10+2 के बाद बी बी टेक किया है, ऊपर दी गई रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। इसी के साथ यहाँ पर आपकी एलाइड ब्रांचों को भी एलिजिबल किया गया है, जैसे आपने बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस या फिर IT engineering में। इसके अलावा अगर आपने बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ऐसे ही मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए है। इलेक्ट्रिकल में भी आपके एलाइड ब्रांचों को एलिजिबल किया गया है, इलेक्ट्रॉनिक में भी, प्रोडक्शन में, एरोनॉटिकल में, मेटलर्जी, सिविल और आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग में।
और अगर आप किसी भी जेई एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो Diploma holders एप्लीकेशन पर जेई फाउंडेशन का बैच शुरू हो चुका है। वहां पर हम बिल्कुल बेसिक लेवल से सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए चल रहे हैं। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में और बी बी टेक में आपके मिनिमम 50% मार्क हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। आगे यहाँ पर आपके जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में बताया गया है कि आपका यहाँ पर काम क्या रहेगा। बात करें आपकी एज, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बारे में तो इसकी कट ऑफ डेट आपकी 28 फरवरी है। अब बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट के आधार पर होगा।
यहाँ पर आपसे मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन पेपर आपका तीन पार्ट में रहेगा। पार्ट वन में आपसे 20 नंबर के 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जनरल अवेयरनेस के। पार्ट टू में आपसे 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे इंग्लिश और रीजनिंग के। और पार्ट थ्री जो है आपका, उसमें आपकी जो भी रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन है, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, उसमें आपसे 100 नंबर के 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए आपको टोटल ढाई घंटे का समय मिलेगा और सबसे अच्छी बात है यहाँ पर आपकी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। जनरल कंडीशंस में आपको बताया है only Indian nationals are eligible to apply. तो जो भी दोस्त यहाँ पर एलिजिबल हैं, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हाउ टू अप्लाई, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑफलाइन रखा गया है। इस पीडीएफ का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर लीजिए। ये वाला Application Form आपको बहुत ही अच्छे से फिलअप करना है और इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं वो सारे आपको सेल्फ टेस्ट करने हैं और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। ये सभी डॉक्यूमेंट आपके 28 फरवरी तक इनके ऑफिशियल एड्रेस पर पहुंच जाने चाहिए। बात करें आपके पे लेवल के बारे में तो सैलरी यहाँ पर आपको तीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख बीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है। तो जो भी दोस्त हमारे इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं और इसके साथ यहाँ पर आपको अदर अलाउंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थैंक यू, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें।